Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो EVS की हमारी नेक्स्ट क्लास है। आपको पता है कि 30 नंबर का पेपर होता है, जिसमें से आपके 15 जो है कंटेंट के होते हैं और 15 आपका पेडागॉजी होता है। कंटेंट हो गया है, पेडागॉजी की क्लास करते हैं, पूरा अंत तक देखना। यकीन मानिए इस बार जो EVS की आपका एग्जाम हुआ था ना, वही वाला सेम पेपर है जो कि लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान किया है EVS के पेपर ने। इसमें बहुत कम स्कोर किया है बच स्टूडेंट्स के माध्यम के द्वारा, जैसे कि 10 हो गया, कोई 15, इतने कम कम नंबर क्यों आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करें। डेली आपकी सुबह में 10 बजे मैथ की क्लास होती है, 2 बजे अभी आपकी सीडीपी की क्लास और 4 बजे आपकी EVS की क्लास, इतना याद रखिए। और हर संडे को हम पूरा जो है सब्जेक्ट को डिटेल में करेंगे, ठीक है। चलिए, और टेलीग्राम इंस्टाग्राम का लिंक मेरे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे आप ज्वाइन हो सकते हैं कंटेंट के लिए। देखिए EVS में पेडागॉजी में काफ़ी लोगों को परेशानी होती है, क्यों होती है हम उस क्वेश्चन को देखते हैं। हाँ देखिए, जैसा कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, लिखा है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या एक पर्यावरणीय उपागम का अनुगमन करती है। इसका अर्थ है कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या, अब आप यहाँ पर नीचे देख सकते होंगे, ठीक है, इसके नीचे भी सारी चीजें बना है। तो आपको क्या लगता है इसमें क्या सही होगा? मान लीजिए आप प्राथमिक स्तर पर बच्चों को EVS पढ़ा रहे हो, तो उसमें एक पर्यावरणीय उपागम का आप जो है कोई भी अनुगमन कर रहे हैं, तो उसका क्या अर्थ है? पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या में, EVS के पाठ्यचर्या में इसका क्या अर्थ है? अगर मैं आपको इंग्लिश का दिखाना चाहूँ तो देख लीजिए, एनवायरमेंटल अप्रोच जो आप प्राथमिक क्लास में पढ़ा रहे हो ना, कि EVS के अप्रोच क्या होने चाहिए, क्यों आप पढ़ा रहे हो बच्चों को, इसका क्या मतलब है, क्यों करिकुलम में है। तो सिंपल सी बात है, आप क्या कराना चाहते हो, जो इसका अर्थ है कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या के लिए है, पर किसके लिए है? पर्यावरण के लिए है। तभी तो आपने EVS में इसको इंक्लूड किया है, क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट के लिए, ये एकदम सही है। पर्यावरण के माध्यम से है, आप पर्यावरण के माध्यम से बच्चों को सिखाएंगे, ये भी एकदम सही है। पर्यावरण के बारे में है, यस, पर्यावरण के बारे में तो है ही। क्या ये पर्यावरण से है? पर्यावरण से है, ये नहीं है, तो हमारा डी नहीं होगा, ए बी सी। देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन दिया है, ऑप्शन नंबर 3 हमारा राइट है। अगर मैं आपको एक बार और इसको दिखाना चाहूँ इंग्लिश में तो आप देखिए, यहां पर देखिए, EVS curriculum at the primary level follows an environmental approach. हम प्राथमिक पे एनवायरमेंटल अप्रोच को फॉलो करते हैं। This means that EVS curriculum, तो हमारा EVS का करिकुलम किस किस चीज के लिए है? एनवायरमेंट के लिए है, एनवायरमेंट के माध्यम से है और एनवायरमेंट के बारे में है, बट एनवायरमेंट के द्वारा या एनवायरमेंट से नहीं है, ठीक है ना। एनवायरमेंट के द्वारा थोड़ी ना आपने करिकुलम तैयार किया है, तो ये तीनों सही हो जाता है। तीसरा, चलिए अब यहां पर आप हिंदी इंग्लिश दोनों देख सकते हैं, पहले आप देख लीजिए।
देखिए इसमें क्या लिखा है कि which of the following term describe EVS, इन तीनों में से EVS को कौन जो है डिस्क्राइब करता है, कौन इसका वर्णन करता है, यही आपसे पूछा है। तो चलो देख लेते हैं, इतना तो आप समझ गए होंगे इंग्लिश हिंदी मीडियम वाले। तो देखिए निम्न में से कौन से पद जो है पर्यावरण अध्ययन का वर्णन करते हैं, तो कौन सा होगा? उसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले पूरा जो है ये एक्सप्लेनेशन देखना होगा। एक चीज और लोग करते हैं, वो मैं आपको मिस्टेक बता रही हूँ। जैसा कि मान लीजिए जैसे आपके पास ये क्वेश्चन आया ना, आप क्या करोगे, आपको लगता है ये सही ये सही है, तुरंत आप ऑप्शन टिक करके आगे बढ़ जाते हैं, नंबर जीरो हो जाता है। आपको पूरा ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है ना, तभी जाकर आप ये सारी, मान लीजिए दो ऑप्शन पढ़े, ऐसे मत करो, पूरा का पूरा ऑप्शन पढ़ो, ठीक है। तो आप इतना समझ गए होंगे। तो पर्यावरण अध्ययन का इनमें से कौन सा जो है वो वर्णन करता है? पर्यावरण का अन्वेषण मतलब खोजबीन, ये तो करता ही है। पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया, इंटररिलेट करते हैं तभी तो होगा। पर्यावरण के बारे में सूचना, सूचना जो है ना एक नेगेटिव वर्ड होता है। सूचना से क्या होगा, रटी रटाई बातें हैं, बट इंटरेक्शन करके, खोजबीन करके, ये होता है पर्यावरण। आप बच्चों को पर्यावरण में सूचना नहीं देते हो, एक्टिविटी कराते हो, तो ये गलत हो जाएगा। ए भी हमारा सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर टू। चलिए अब आपका जो है पर्पस क्या है of conducting observation activities. Observation activity आप EVS में जो है पढ़ाते हो, बट ऑब्जर्वेशन एक्टिविटी का मतलब क्या है, उद्देश्य क्या है? ऑब्जर्वेशन में क्या करता है बच्चा, ऑब्जर्व करता है एक्टिविटी के माध्यम से। तो इसका क्या पर्पस है, इसके लिए आपको सारे ऑप्शंस पढ़ने हैं, फिर आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आपका राइट है। तो चलिए देख लेते हैं हिंदी में भी, ठीक है। तीनों ऑप्शन पढ़ना है, एक ऑप्शन पढ़ के तुरंत गोला नहीं बनाना है, ठीक है। देखिए इसमें लिखा है कि पर्यावरण अध्ययन में अवलोकन क्रियाकलापों को आपने एक्टिविटी जो है ऑब्जर्वेशन वाली डाल दी अपने क्लास में, तो इस, इसका उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। तो यादृच्छिक समानताएं एवं विभिन्नताएं एकत्र करना, यस आप जो है डिफरेंसेस इक्वालिटी इकट्ठा करना चाहते हो, ठीक है, ये एकदम सही है। हमारे आसपास की वस्तुओं के बारे में जानकारी एकत्र करना, ये नहीं है। ऑब्जर्वेशन में आप जो है ना इकट्ठा नहीं कर रहे हैं, आपकी मतलब आपने क्या किया, वस्तु आसपास की वस्तुओं की जानकारी को एकत्र कर लिया, ये थोड़ी ना होता है। ऑब्जर्वेशन में कि आप जो है ऑब्जर्व कर पाएं कि क्या चीज़ इसमें भिन्नता है। जैसे मैं आपको दो सामान दूं और मैं आपसे पूछूं कि ऑब्जर्व करके बताओ, और एक गोला है, ठीक है ना, और एक मान लो ट्रायंगल, ऑब्जर्व करके बताओ इसमें क्या डिफरेंस है, तो इसमें आप अंतर बता पाएंगे कि इसमें ये विभिन्नता है, इसमें ये समानता है, इसको बोलते हैं ऑब्जर्वेशन। तो इसलिए ये हमारा तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये दूसरा, ठीक है। तीसरा सी लिखा है कि बच्चों से उनके पूर्व ज्ञान के, देखो यहाँ पर भी आपने सूचना के बारे में बात कर ली, यहाँ पर अवलोकन की बात हो रही है। बच्चों के विचार एवं समझ को आगे बढ़ाने के लिए वस्तु से सूचना प्राप्त करना, यस देखिए बच्चा जो है ना उसके विचार उसके समझ को आपको आगे बढ़ाना है, इसके लिए जो भी वस्तु होंगे ना आप उससे सूचना प्राप्त करोगे बच्चों के ही द्वारा, ठीक है ना। तो option number A and D पहला इसमें हमारा सही हो जाता है, ठीक है। चलिए एक बार इसका मैं आपको इंग्लिश भी दिखाना चाहूंगी, देखिए आप इतना समझ गए होंगे ना कि आपका ऑब्जर्वेशन एक्टिविटीज का पर्पस क्या है। कलेक्ट रैंडम सिमिलैरिटीज, जो भी सिमिलैरिटीज डिफरेंसेस होंगे वो करना, और seek information from the object to extend children's ideas. आपको बच्चों के आइडियाज उनके समझ को करने के लिए वस्तु का यूज करना पड़ेगा, वो है। बट आप बस क्रिएट कर रहे हो अवेयरनेस, उससे नहीं होगा, और इंफॉर्मेशन तो वो होगा नहीं। तो option number A and D. चलिए अगला देखते हैं, ये हमारा है 79। अच्छा, ये नीचे वाले ऑप्शंस में मत जाना, वो तो गलत ऑप्शन दिया रहता है। ये देखो कितना लेंदी क्वेश्चन है, ये देखिए। चलिए इसको पढ़ते हैं पहले ध्यान से। कक्षा 5 की पर्यावरण अध्ययन पुस्तक में शिकारी पौधे जो निपेंथिस का उदाहरण दिया गया, आपको पता ही होगा निपेंथिस। शिक्षक द्वारा इस पर चर्चा करते समय निम्न में से क्या करना सर्वाधिक उपयुक्त होगा, ये आपसे पूछ रहा है कि क्या चीजें करना सबसे अधिक होगा सही। चलो पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। पहला देखो लिखा है कि विद्यार्थियों को यह स्पष्ट करना कि पौधा शिकार क्यों करता है, ये होगा। आप निपेंथिस का उदाहरण दे रहे हो, ठीक है। विद्यार्थियों से प्रश्न करना कि पौधा शिकार क्यों करता है। विद्यार्थियों से कारण खोजने के लिए कहना कि पौधा शिकार क्यों करता है। विद्यार्थियों से यह सोचने के लिए कहना कि कुछ जंतु शिकार क्यों करते हैं। अब आपने देखा सब में शिकार क्यों करता है, क्यों करता है, क्यों करता है, सब सिमिलैरिटीज हैं। कितना डिफिकल्ट हो चुका है यहाँ पे आंसर फाइंड करना। एक चीज बताऊंगी तुरंत आपका आंसर सामने आएगा, कैसे वो देखिए। आप बच्चों के अंदर क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना चाहते हो, और जब भी हम बच्चों को क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना चाहते हैं ना किसी भी चीज़ के लिए, तो हमेशा हमको बच्चों के बच्चों को बोलना चाहिए कि कारण का पता लगाओ। कारण का पता लगाएगा, लगाने को बोलोगे ना तो बच्चा उसके बारे में सोचेगा। बस ये बोल दोगे कि क्यों करता है, वो कुछ भी बोल देगा रैंडम कि वो खाने के लिए करता होगा, पेट भरने के लिए, ठीक है ना। तो इसका कोई मतलब नहीं है। ऑप्शन नंबर 3 राइट होगा कि रीजन फाइंड करो ना कि क्यों, क्यों करता है वो, ये चीज़ होगा सही, ऑप्शन नंबर 3। अब ये नहीं कि बस स्पष्ट करना कि पौधा शिकार क्यों करता है, ये क्यों से नहीं, उसका कारण बताने को कहो, बताओ कारण क्या क्या है, क्या क्या हो सकते हैं। बाकी आप देखो ना सब में क्यों तो लिखा ही है, यहाँ पे कारण है, यहाँ पे स्पष्ट करना है, यहाँ पे प्रश्न करना है, यहाँ पे सोचना है, बट सबसे बेस्ट आंसर है रीजन। चलिए अगला क्वेश्चन है, फिर से ये लेंदी सा क्वेश्चन आ गया है आपके सामने, चलिए देखते हैं। अब यहां पर आप देखो इसमें क्या लिखा है कि रजिया एक प्रयोगात्मक गतिविधि का प्रदर्शन कर रही है, ठीक है। अब चारों ऑप्शंस को आपको पढ़ना है, मिस्टेक मत करना। प्रयोगात्मक मतलब जो एक्सपेरिमेंट वाले एक्टिविटीज होते हैं ना, उसका प्रदर्शन कर रही है, जो पूर्व में उसके शिक्षक द्वारा प्रदर्शित की गई थी, मतलब पहले उसके टीचर ने वो डिमॉन्स्ट्रेट किया था, प्रदर्शित किया था। वह एक गलती करती है, उसके शिक्षक रोशन को निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए। तो उसने कोई गलती कर दी, उसका शिक्षक है रोशन, उसको इसमें से क्या करना चाहिए इन चारों में से, क्या उसके गलती को सुधार देना चाहिए, उसे गलती को नहीं सुधारना चाहिए या उसे उसकी गलती को संकेत करना चाहिए और उसे सही हल खोज कर देना चाहिए, या फिर उसे गलती का संकेत करना चाहिए और बच्चे को सही हल खोजने देना चाहिए। अब आप देखो कितना कंफ्यूजिंग आंसर लिखा है। अब मैं आपको बता रही हूँ सही। देखो गलती को सुधार देने से बच्चा क्या सीखेगा, उसे गलती को, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा कि नहीं सुधारो, उसे गलती को संकेत करो और उसे सही हल, हल जो है खोज कर देना चाहिए। चलो संकेत करना तो सही है, बट सही हल खोज कर आप थोड़ी ना दोगे, बच्चे को बोलो कि बच्चा खुद से खोजे। संकेत दे दिया, अब बोलो कि बच्चा अब तुम खोजो, ये नहीं कि मैं खुद आपको पका पकाए दे दूं, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो चौथा हमारा सही होगा, क्योंकि आप संकेत दोगे तो बच्चा क्या करेगा, सही हल उसको खोजने के लिए आप बोलोगे। ओके, फोर हमारा सही है। चलिए अब ये क्वेश्चन है, सारे ऑप्शंस पढ़ने हैं, ये नहीं कि यहाँ तक पढ़ लिया तीसरा तुरंत टिक करके आगे बढ़ जाएं, पूरा ऑप्शंस पहले ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। नहीं तो ब-, बहुत बार ऐसी गलती होती है कि हम दो या हम तीन ऑप्शन ही पढ़, बस पढ़ पाते हैं। देखिए लिखा है कि पर्यावरण अध्ययन EVS पाठ्यचर्या एक विषयक उपागम का अनुगमन करती है। अरे इसमें दोबारा से एक क्वेश्चन जो है रिपीट किया है, बट देखो ऑप्शंस अलग हैं। अभी हमने देखा था ना कि आप जो है EVS, अ, एनवायरमेंटल अप्रोच क्या होना चाहिए प्राथमिक स्कूल में पढ़ाने का, सेम वही क्वेश्चन है बट आंसर बदल दिया है। देखिए तो आप EVS की क्लास में करिकुलम में जो EVS पढ़ाने का आपका उद्देश्य क्या है, अप्रोच क्या है, अनुगमन करती है क्योंकि एक ही शिक्षिका पर्यावरण अध्ययन के सभी विषयों को सरलता से पढ़ा सकती है। क्या ये है विषय उपागम का अनु-, इसलिए कि एक टीचर है वही जो है पर्यावरण अध्ययन के सारे विषयों को सरलता से पढ़ा सकती है, ये तो नहीं है। विषयक उपागम छात्रों में पर्यावरण अध्ययन के विषयों की विशिष्ट समझ का विकास करती है, मतलब बच्चों के अंदर EVS से रिलेटेड उसके अंदर अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए, या फिर विषयक उपागम से विषय की परिधियों के अवरोधों को तोड़ा जा सकता है, या फिर एक विषय केंद्रित उपागम में मोटी पाठ्य पुस्तकें होंगी। देखो चारों ऑप्शन में से आपको समझ में नहीं आएगा, बट सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3। अब देखिए कैसे, एक बार मैं आपको इंग्लिश भी बताना चाहूंगी। आप मुझे बताओ EVS का करिकुलम, आपको पता है EVS पूरा थीम पे है, 6 थीम्स पे डिपेंड है, उसका करिकुलम फॉलो क्या करता है, एक थीमेटिक अप्रोच। क्यों EVS में आप बच्चों को थीम से ही रिलेटेड आप क्यों पढ़ा रहे हो, इसका आपने कभी सोचा है? क्या आप इसलिए पढ़ा रहे हो कि टीचर बहुत आसानी से इसको पढ़ा देगा? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, अ, एनसीईआरटी ने थीम्स पे रखा है तो उसका कुछ रीजन है। क्या थीमेटिक अप्रोच जो है डिफ्रेंशिएट करता है अंडरस्टैंडिंग ऑफ EVS टॉपिक्स में, ये होता है, ये इसका क्या यही मतलब है? ये भी नहीं है। Thematic approach breaks the barriers of subject boundaries. आपको पता है EVS में 6 थीम्स में आपने देखा होगा उसमें कि हम क्या बनाते हैं, आपने देखा होगा सारे थीम्स में कुछ ना कुछ अलग है कि फैमिली है, ट्रैवल है, फ्रेंड है, अलग-अलग सारे थीम्स हैं। ये जो है ब्रेक करता है बैरियर्स को, सब्जेक्ट बाउंड्रीज को, क्योंकि EVS के थीम्स को या EVS को आप दूसरे सब्जेक्ट के साथ भी जो है कनेक्ट करके पढ़ा सकते हो। फूड का चैप्टर है, आप क्या उसको साइंस में नहीं पढ़ा सकते हो? तो ये सारी चीज़ें हैं। तो EVS जो है उसमें थीम्स को रखने का उद्देश्य यही है कि हम क्या कर सकें, ब्रेक कर सकें बैरियर्स को ऑफ सब्जेक्ट बाउंड्रीज, ना कि आसानी से टीचर पढ़ा सके। समझ में आया आपको? तीसरा हमारा सही होता है।
अवरोधों को तोड़ा जा सकता है। चलिए, काफ़ी डिटेल में इसमें पूछा भी है। ये हमारा क्वेश्चन है 82, स्कोर जरूर बताना लास्ट में अपना। चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले क्या करोगे, सारे ऑप्शंस पढ़ना है, ये नहीं कि बस एक जगह तक पढ़ा और खत्म, ठीक है ना। तीन दो चार ऐसे ऑप्शंस भी मत लगाना तुक्के में आंख बंद करके, ठीक है। देखिए क्या लिखा है कि निम्न में से कौन सा विषय उप विषय नीचे दी गई दक्षता से संबंधित हो सकते हैं, समाज में भेदभाव के विभिन्न रूपों का मूल्यांकन करता है। अब आप बता, इसको एक बार इंग्लिश में भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए 82 नंबर का क्वेश्चन है, आप बताइए इसमें क्या लिखा है। इसमें यही लिखा है ना कि which of the following themes, इसमें से ऐसा कौन सा थीम्स है या फिर सब थीम्स, दोनों हो सकता है, could be relate to the competency given below. कौन सा है, evaluates various form of discrimination. जो हमारे समाज में भेदभाव होता है ना, इन तीनों में से कौन सा सबसे अच्छे तरीके से डिफाइन कर सकता है। क्या एनवायरनमेंट होगा, फ्यूल होगा, वर्क एंड प्ले होगा या प्लांट्स होगा। आपके सामने है वर्क एंड प्ले, क्योंकि आपको पता है वर्क एंड प्ले में आपने देखा होगा कि बहुत सारे मेल और फीमेल के लिए काम निर्धारित कर दिया जाता है कि लड़का जो है बाहर का काम करेगा, लड़की घर का। तो ये सबसे अच्छा थीम है ना वर्क एंड प्ले। इसमें दिखाया गया है कि लड़कियां भी बाहर जाके काम कर सकती हैं, तो सबसे अच्छा है option number three work and play. तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, आपको बस बताना था कि जो समाज में भेदभाव है इन चारों में से कौन सा सबसे अच्छा उसको डिस्क्राइब कर सकता है, तो वो है काम और खेल, ठीक है। चलिए अब हमारा अगला क्वेश्चन। अब इसमें ये देखो पूरा मिक्स वाला है, ठीक है ना, नीचे ये सारे पोल्स भी दिए गए हैं जिसको आपको पढ़ के करना है। देखते हैं, देखिए इसमें पूरा पहले डिटेल में पढ़ना है। बीनू कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन शिक्षिका है और छात्रों से उनके पड़ोस में जल की खपत तथा परिवार के आकार के बारे में सर्वेक्षण करने के लिए कहती है। इस क्रियाकलाप में कौन से प्रक्रिया कौशलों को प्रोत्साहित किया जा रहा है? क्लास फाइव की एक टीचर है, उसने अपने बच्चों से कहा कि तुम्हारे आसपास में जितने भी लोग हैं ना, पता करो कितना उनके यहाँ पानी जो है यूज़ किया जाता है। परिवार के आकार के बारे में बताओ कि पाँच लोग हैं, छः लोग हैं और कितना पानी जो है पाँच लोग छः लोग यूज़ कर रहे हैं। ये आप क्यों करा रहे हो, इसका मोटिव क्या है, ये आपको बताना है। चलिए सबसे पहले आप ये क्यों करा रहे हो, प्रश्न करने के लिए, मापने के लिए। यहाँ पे सारे नीचे आपको डिटेल में यहाँ से आपको टिक करना है। तो देखो अगर मैं आपको इंग्लिश वाले एक बार देख लीजिए, वैसे तो इंग्लिश की रिक्वायरमेंट्स बहुत कम होती है, मोस्टली लोग बोलते हैं कि आप हिंदी में ही बताओ, ठीक है। चलिए तो इसमें आप देखो एक बार सारे ऑप्शंस देखो और एलिमिनेट करना सीखो। तो आप ये क्यों करा रहे हो कि तुम जल की खपत और इन सब के बारे में पता करो? तो इस क्रियाकलाप का मतलब होता है प्रश्न करना, कि बच्चों को प्रश्न करना भी आना चाहिए, बच्चों के अंदर होना चाहिए वो प्रश्न करें, ठीक है। ये तो होगा ही। मापने के लिए नहीं, क्या चीज़ मापोगे आप इसमें? क्या बच्चों का मापन करने के लिए नहीं कर रहे हो, प्रश्न करने के लिए कह रहे हो। तो बी तो बिल्कुल भी नहीं होगा, जहां जहां बी हो उसको काट दो, यहाँ है बी और यहाँ है बी, ये दो ऑप्शन खत्म, दो ऑप्शन बचा है।
देखिए ए वाला तो हंड्रेड परसेंट होगा, इसमें तो ए दिया ही नहीं है, बस ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट हो जाता है। फिर भी हम सारे ऑप्शंस देखें, सॉरी ऑप्शन नंबर फोर संप्रेषण संवाद करना, यस आप बच्चों को बोलोगे तो आस पड़ोस में जाके बात करेगा, संवाद करेगा, परिणाम निकालेगा, लास्ट में उसको रिजल्ट भी तो बताना है कि पांच लोग हैं और इतना पानी खपत हो रहा है। मॉडल बनाने के लिए नहीं, सिंपल सी बात है, आप ये किस लिए कर रहे हैं, तो आप कर रहे हो प्रश्न करने के लिए, संवाद करने के लिए और परिणाम निकालने के लिए। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट है। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा है, गोपाबा जो कि नाम है, गोपाबा गुलकंद बनाने की प्रक्रिया, गुलकंद जैसे बनाते हैं वो सिखाने के लिए अपने विद्यार्थियों से गुलाब के फूल लाने को कहते हैं। कहते हैं कि देखो आज गुलकंद बनाना है बच्चों, गुलाब के फूल ला, उनको कहता है कि गुलाब के फूल लेकर आओ। जो हेतल है, ये भी हेतल गोपाबा से शिकायत करती है कि राशि ने, कोई है स्टूडेंट, उसने पड़ोस के घर से गुलाब का फूल चुराया है। तो अब गोपाबा को क्या करना चाहिए, अब चुर, उसने तो चुराया है, तो क्या उसे विद्यार्थियों को गुलकंद बनाने की प्रक्रिया सिखानी चाहिए? नहीं, ये तो नहीं करना चाहिए, उसने तो शिकायत किया है। उसे फूलों के पौधे लगाने के लिए माली की सहायता से स्कूल उद्यान विकसित करने की योजना बनानी बनानी चाहिए। देखो उसे फूलों, फूल के पौधे लगाने हैं तो माली की सहायता क्यों लोगे, तुम्हें तो विद्यार्थियों की सहायता लेनी चाहिए, माली तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो ये गलत हो जाता है। उसे फूलों के पौधे लगाने के लिए विद्यार्थियों की सहायता से स्कूल उद्यान विकसित करने की योजना बनानी चाहिए। दोनों ऑप्शन एकदम सेम है, बस विद्यार्थी और माली का फर्क है। विद्यार्थी के साथ जाएंगे क्योंकि हमको बच्चों से कराना है, तो बी तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है ना, जहां जहां बी हो उसे काट दो। अब यहां पर भी बी है, ये गलत, बाकी तो कहीं है नहीं, ये तो बी बिल्कुल भी नहीं होगा। अब ये तीन ऑप्शन है, सी और डी और ए में से देखना है, ठीक है ना। तो देखिए ए बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि उसे विद्यार्थियों को आप गुलकंद बनाने की प्रक्रिया क्यों, आप पहले उसको फूल लगाने का, फूल लगाना सिखाओ ना कि गुलाब, गुलाब कैसे लगाते हैं, पहले आप प्रक्रिया क्यों सिखा रहे हो, क्योंकि उसने तो पड़ोस से चुराया है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। सी हमारा होगा, उसे हेतल से स्कूल उद्यान में गुलाब का पौधा लगाकर उसमें फूल आने तक उसकी देखभाल करने के लिए कहना चाहिए। यस, ये होगा कि आप पहले बच्चों को पौधा लगवाओ और फिर बोलो हेतल तुम उसकी देखभाल ही करो, ठीक है ना। तो सी और डी हमारा इसमें सही हो जाएगा। समझ गए रीजन? बस बनाने की प्रक्रिया मत सिखाओ, ना ही माली की सहायता लो, विद्यार्थी की सहायता लो और पहले पौधा लगाओ, बाद में प्रक्रिया सिखाओ। तो सी और डी। चलिए अगला देख लेते हैं। ये देखिए लिखा है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति क्या है, मतलब प्राइमरी लेवल, प्राइमरी लेवल पर EVS का नेचर क्या है। क्या, क्यों आप पढ़ते हो तो आपको क्या लगता है कैसा है EVS का नेचर? क्या EVS इंटीग्रेटेड है, इंटरडिसिप्लिनरी है, कोरिलेशन है या कॉम्बिनेशन है? EVS जो है ना इंटीग्रेटेड है। अभी मैंने आपको बताया इंटीग्रेटेड का मतलब समेकित, एक विषय से आप दूसरे विषय को जोड़ के पढ़ा सकते हो, ठीक है ना। तो क्या है ये इंटीग्रेटेड है, अभी अब हमने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था, एकीकृत है, ठीक है ना। और इंटीग्रेटेड वर्ड अपने आप में पॉजिटिव वर्ड है, ध्यान रखना।
काफी लेंदी लेंदी क्वेश्चन पूछा है, इतना ज्यादा समय लग रहा है। चलिए ये क्वेश्चन देख लेते हैं 86। देखिए इसमें क्या लिखा है। इसमें यहाँ पर गुल जो है वो कक्षा 3 के विद्यार्थियों को, गुल है कोई टीचर, क्लास थर्ड के बच्चों को उद्यान भ्रमण के लिए, मतलब गार्डनिंग में कि चलो फूल जहाँ बगीचे होते हैं उसके भ्रमण के लिए ले गई। वहाँ कई पेड़ और पौधे थे। पर्यावरण अध्ययन के लिए वहाँ निम्न में से किसका अध्ययन करना सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? वहाँ बहुत सारे पेड़ हैं, बहुत सारे पौधे हैं, बट ईवीएस को अगर आप नज़र में रखो तो उसके लिए क्या चीज़ें इन चारों में से सबसे इंपॉर्टेंट है अध्ययन के लिए, ये आपको बताना है। क्या पेड़ एवं पौधों के नाम से कि देखो ये गुलाब का फूल है, ये जो है मैरीगोल्ड है, गेंदे का फूल है, इस चीज़ के लिए, या फिर पेड़ एवं पौधों की वैज्ञानिक विशेषताएं के बारे में कि देखो इसमें साइंटिफिक क्या-क्या इसमें इसकी विशेषताएं हैं, या फिर पेड़ एवं पौधों के औषधीय नाम। यहाँ पर फिर नाम की बात आ गई, नाम से क्या होगा, बच्चों को पता होना चाहिए कि कौन से पौधे की क्या-क्या विशेषताएं हैं। इससे कुछ-कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिसका, अ, आप इलाज में, खाने में बहुत सारे यूज हो सकते हैं, तो विशेषताएं अच्छा है, नाम से कुछ नहीं होता है। पर्यावरणीय स्थि-, स्थितियां जिनमें पेड़ एवं पौधे उगते हैं कि देखो इस मिट्टी में ये पेड़ उगेगा, इस मिट्टी में पौधे, ये ठीक तो है, बट सबसे बेस्ट क्या है कि बच्चों को पता होनी चाहिए ना कि ये पेड़ है, ये पौधा है, इसकी विशेषताएं क्या है, क्या खासियत है। तो हमारा ऑप्शन नंबर 2 सही है। चलिए अब ये कर लेते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा को बच्चों को उत्तरोत्तर ऐसे प्रश्न पूछने की योग्यता के अवसर देने की आवश्यकता होगी। कौन से अवसर देने की आवश्यकता है इन चारों में से? तो एक बार इंग्लिश का भी देख लेते हैं। देखिए लिखा हुआ है इसमें कि EVS classroom will need to provide opportunities. EVS की क्लास में ये जो है अपॉर्चुनिटी हमको प्रोवाइड करने की जरूरत है। To children to be able to progressively, बच्चों के प्रोग्रेसिवली के लिए, प्रगतिशील के लिए क्या चीजें इसमें आपको पूछना चाहिए, कौन से ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछने चाहिए। क्या लोअर ऑर्डर के क्वेश्चन पूछने चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। लोअर ऑर्डर मतलब एकदम निम्न कोटि के। हायर ऑर्डर क्वेश्चंस पूछने चाहिए, यस हायर ऑर्डर क्वेश्चंस तो पूछने ही चाहिए, बच्चों के हाई थिंकिंग डेवलप होती है। सिंपल क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं, ना ही कॉम्प्लेक्स एकदम जटिल, ये भी नहीं। हमको हमेशा हायर ऑर्डर क्वेश्चंस पूछने चाहिए जिससे कि बच्चे की थिंकिंग डेवलप हो। ठीक है, देखिए तो इसका हो जाएगा उच्च कोटि के प्रश्न, निम्न कोटि गलत है, सरल और जटिल तो अपने आप में गलत है। ऑप्शन नंबर 2। उच्च कोटि का मतलब ये नहीं होता है जटिल, उच्च कोटि का मतलब कि क्वेश्चन ऐसा पूछो कि बच्चा सोच पाए, रटने वाला क्वेश्चन हमको नहीं पूछना है। तो दूसरा हमारा सही है। चलिए अब अगला करते हैं 88। अब इसमें देखो ये ऐसे बना हुआ है, पहले इसको हम पढ़ लेते हैं। क्या लिखा है कि रेजी जो है चांद के सामने चूड़ी रखती है और कहती है मेरी चूड़ी चांद से बड़ी है। कि जो मेरी चूड़ी है ना, ये मेरी जो चूड़ी है वो चांद से बड़ी है, ये चांद है और ये इसकी चूड़ी है, क्योंकि चांद जो है वो चूड़ी में आ रहा है। उसके कथन में निम्नलिखित प्रक्रियाएं आपको ऑर्डर में लगाना है। आखिर में उसने ऐसा क्यों सोचा होगा, क्यों, ये आपको बताना है। तो आप इसको क्रम में लगाइए। क्या उसने तुलना किया, तर्क किया, अवलोकन या निष्कर्ष, इन सब में से सबसे पहला आपको क्या लगता है क्या आएगा? इंग्लिश वाले भी एक बार देख लीजिए, बस एक निकाल लो, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। देखिए अगर मैं आपसे कभी भी कुछ भी बोलूं कि यार ये बताओ कि आप सब कि आपका CTET में जो है सबसे ज़्यादा स्कोर कौन से सब्जेक्ट में आया है, तो आप क्या करोगे? आप तो पहले ऑब्जर्व करोगे ना कि किसमें। वैसे ही चूड़ी जो है चा, इसमें पूरा चांद आ गया है, तो चूड़ी जो है वो हमारी वो चांद से बड़ी है, क्योंकि चांद जो है इसमें देखो ये पूरा चांद जो है चूड़ी में आ रहा है। तो उसने ऐसा क्या सोचा होगा? उसने ऑब्जर्व किया है, अवलोकन किया है। बिना ऑब्जर्व किए वो कैसे बता सकती है, ठीक है ना। तो सी आपका पहला होगा, तो देखो क्रम में आ गया, सी यहाँ पे है। पहले उसने ऑब्जर्व किया है, उसके बाद से उसने तुलना किया है, देन उसने तर्क किया और लास्ट में निष्कर्ष आता है। वो अपने निष्कर्ष पे पहुंचे कि मेरी चूड़ी तो बड़ी है। समझ में आ गया? चलिए हमारा तीसरा सही। देखिए हमारा 89 वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या लिखा है, सतत एवं समग्र मूल्यांकन, मतलब C C E continuous and comprehensive evaluation. आप ये क्यों करते हो? हर दिन बच्चे का निरंतर मूल्यांकन करने के लिए। तो इन चारों में से इसका सही क्रम बताना है। तो चलो पहले क्रम पढ़ लेते हैं। सतत अवलोकन, कक्षा शिक्षण समीक्षा एवं नियोजन, क्या ये होगा, या फिर बच्चों को उपलब्ध कराए जाने वाले शिक्षण अधिगम अनुभव अनुभव की व्यापकता, या फिर आप निरंतर सुधार करने के लिए, या फिर उनके विकास के स्तर के निर्धारण के लिए। देखिए सबसे पहला है आपका क्या काम होना चाहिए कि आप जो भी बच्चों को टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस दे रहे हो ना, वो वाइड रेंज में होना चाहिए, व्यापकता होनी चाहिए, जहां पर बच्चा जो है अपनी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप कर सके। सबसे पहले आपको ये करना है। ये करने के बाद से आप बच्चों को अपने क्लास का जो है समीक्षा करो, रिव्यू करो और प्लानिंग बनाओ। तो पहले बी होगा, तो बी आपका यहीं पर है। उसके बाद से आप ए वाला पे जाओगे, फिर उसके बाद से आप निरंतर सुधार के लिए प्रक्रिया अपनाएंगे, एंड लास्ट में आप जो है स्तर का निर्धारण करोगे कि कहाँ तक बच्चे का डेवलपमेंट हुआ है। सो ऑप्शन नंबर टू हमारा इसमें सही हो जाता है। देख लीजिए इंग्लिश वाले भी, आप सबसे पहले बच्चों को क्या करोगे, टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस जो भी प्रोवाइड करते हैं वो वाइड रेंज में होना चाहिए, ठीक है। बी, उसके बाद से आप अपने क्लास का जो है कंटिन्यू ऑब्जर्व करो, रिव्यू करो, प्लानिंग करो। उसके बाद आप क्या करो, इंप्रूवमेंट पे हर दिन कंटिन्यूअस करना है। लास्ट में आपको क्या करना है, विकास के स्तर का डिटर्मिनेशन करना है। तो ऑप्शन नंबर दूसरा हमारा सही हो जाता है। ओके, चलिए और ये हमारे आज आज का जो है लास्ट क्वेश्चन है। देखिए, पर्यावरण अध्ययन में पानी की उपलब्धता, मतलब पानी कितना उपलब्ध है और इसके पुनः मतलब उपयोग में, रिसाइकल में, ठीक है, रीयूज में आप बच्चों को सिखाना चाहते हो ना, तो इसके लिए सबसे अच्छी रणनीति क्या डिस्कशन होगा। बस डिस्कशन से कुछ नहीं होता है, आपको बच्चों को प्रोजेक्ट देना है। प्रोजेक्ट दे दो कि आज इतना पानी तुमको बचाना है, इसका रीयूज करना है, कैसे करोगे, ये सबसे अच्छा तरीका है। केवल आप साक्षात्कार ले लो, इंटरव्यू ले लो, उससे कुछ नहीं होता है। एक्सपेरिमेंट से भी कुछ नहीं होता है। पहले प्रोजेक्ट बनवाओ, फिर डिस्कशन करो, तो हर बच्चा अलग अलग अपना तर्क देगा, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर दूसरा जो है हमारा इसमें सही हो जाता है। तो ये थी आज की क्लास। I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस एक मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता ही है, और अपने दोस्तों को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर दो, हर दिन क्लास देखो, यकीन मानो आपका CTET हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.